Hello friends, welcome back to my channel SVN EduZone. दोस्तों आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं food & nutrition के बारे में, जो कि हमारी एक नई यूनिट है। ये आपके TGT, LT Grade, UGC NETs और जितने भी आपके Home Science से रिलेटिव अदर्स competitive exam है उन सब में एक इंपॉर्टेंट पार्ट है food & nutrition का, जिसमें हम आज जो है मेनली इसकी बेसिक चीज़ों के बारे में जानेंगे, फूड क्या होता है और न्यूट्रिशंस क्या होता है। तो सबसे पहले आज हम बात कर रहे हैं, जो हमारा टॉपिक है, टॉपिक हमारा food & nutrition. तो दोस्तों अगर हम फूड की बात करते हैं, भोजन की बात करते हैं, तो भोजन क्या होता है? अगर हम जनरल लैंग्वेज में इसकी बात समझते हैं तो क्या होता है, फूड जो होता है, भोजन जो होता है, वो खाद्य पदार्थ होता है जिसको हम ओरली ईट करते हैं, खाते हैं, और वो हमारे जो शरीर के लिए क्या होता है, उपयोगी होता है। तो हम कह सकते हैं कि अगर हम सिंपल लैंग्वेज में बात करते हैं तो any eatable substance is food, substance is food, यानी कि वह भोज्य पदार्थ जिसको हम खाते हैं भोजन कहलाता है। अगर हम बात करते हैं भोजन की, तो भोजन जो होता है आपका दोस्तों, सिर्फ भोजन को खाना या भोजन को लेना है जो पर्याप्त नहीं होता है। भोजन जो होता है उसकी एक पर्याप्त डाइट होनी चाहिए, बैलेंस डाइट होनी चाहिए, जिसे हम बैलेंस डाइट कहते हैं, यानी कि शरीर को जो स्वस्थ रखना है, अगर हमें स्वस्थ रखने के लिए, उचित वृद्धि के लिए, शरीर के लिए और उसके विकास के लिए, या शरीर की जो क्रिया क्रियाशीलता होती है उन सब के लिए हमें उचित ऊर्जा जो है की आवश्यकता होती है। और ये जो चीज़ें होती हैं, ऊर्जा हमें किससे प्रदान होती है, भोजन से प्राप्त होती है। तो मतलब कि हमारा भोजन ऐसा होना चाहिए जो हमारे शरीर को स्वस्थ रखे, उसकी वृद्धि करे, उसका विकास करे, और हमारी जो शारीरिक क्रियाएँ हैं उसको क्या कहते हैं, पूरा करने के लिए हमें उचित ऊर्जा प्रदान करे। तो ऐसे भोजन को हम क्या कह सकते हैं, जो है बैलेंस डाइट बोलते हैं, यानी कि संतुलित भोजन बोलते हैं। और अगर अब हम अब बात करते हैं अपना संतुलित भोजन में, तो संतुलित भोजन में दोस्तों जो है आपका भोजन जो होते हैं विभिन्न भोजन के जो होते हैं विभिन्न रासायनिक तत्व होते हैं, जिसको हम क्या कहते हैं, न्यूट्रिएंट्स कहते हैं। जितने भी भोजन के तत्व होते हैं जो इनसे हमें, जब हम भोजन करते हैं तो उनसे हमें कुछ पोषक पोषक तत्व भी मिलते हैं, जिसको हम क्या कहते हैं, न्यूट्रिएंट्स बोलते हैं। अगर हम न्यूट्रिएंट्स की डिफिनेशन को समझना चाहें तो सिंपल भाषा में हम कह सकते हैं इसको आप substance present in food that our body needs to grow, get energy, repair itself and to be healthy. वही सिंपल भाषा में बात हो गई कि न्यूट्रिएंट्स जो होते हैं वो पोषक तत्व होते हैं जो कि हमारे भोजन में उपस्थित होते हैं हमारी बॉडी की आवश्यकताओं को पूर्ण करने के लिए, यानी कि हमारे हमारी बॉडी में क्या आवश्यकता होती है उनको ग्रोथ करने के लिए, एनर्जी प्रदान करने के लिए और जो भी उसकी बॉडी की रिपेयरिंग होती क्रियाशीलता, उन सब चीज़ों को फुलफिल करके हमें हेल्थी रखने के लिए जो होता है ये पोषक तत्व हमें किससे मिलते हैं, भोजन से मिलते हैं, तो उसको हम न्यूट्रिएंट्स बोलते हैं, पोषक तत्व बोलते हैं। अब हम अगर बात करते हैं तो ये पोषक तत्व जो होते हैं दोस्तों, इनको छः भागों में बांटा गया है। जो पोषक तत्व हैं हमारे, उनको हम जो है छः भागों में बांटते हैं। सिक्स ग्रुप में ये डिवाइडेड होते हैं, जिसमें से आपका फर्स्ट है हमारा प्रोटीन व अमीनो एसिड। दोस्तों ये जो फ्रू, आ, फ्रू, आ, प्रोटीन और अमीनो एसिड होता है, ये पोषक तत्व जो है इसमें छः ग्रुप में से एक ये इंपॉर्टेंट तत्व होता है। दूसरा जो होता है हमारा वो होता है कार्बोहाइड्रेट। इसी में आपका तीसरा जो है वो है आपका फैट एंड फैटी एसिड। ये सभी जो है हमारे भोजन में प्राप्त होने वाले पोषक तत्व होते हैं। नेक्स्ट हमारा जो चौथा है वो है हमारा मिनरल। फिर हमारा है फिफ्थ जो है वो आपका क्या है, विटामिन।
विटामिन्स हैं और लास्ट जो सिक्स ग्रुप है वो हमारा है वाटर। ये छः पोषक तत्व हैं जो हमें अपने भोजन से प्राप्त होते हैं। अब इन भोजन पोषक तत्वों की अगर हम बात करते हैं तो ये जो भोजन से मिलने वाले पोषक तत्व होते हैं, भोजन को हम इन पोषक तत्वों के आधार में तीन वर्गों में डिवाइड करते हैं। वो वो वर्ग कौन कौन से हैं? पहला वर्ग जो हमारा है पोषक तत्वों के आधार पर जो भोजन को अगर हम डिवाइड करेंगे तो तीन वर्गों में डिवाइड करेंगे, जिसमें से आपका पहला होता है निर्माणात्मक भोजन, दूसरा हमारा होता है रक्षात्मक भोजन, फिर तीसरा हमारा है ऊर्जा प्रदान करने वाला भोजन। जिसमें से अगर हम बात कर रहे हैं निर्माणात्मक भोजन की तो इसमें आपका जो है निर्माणात्मक भोजन में आपका क्या आ जाएगा, आपका इसमें जो है प्रोटीन और खनिज आ जाता है। खनिज बोल बताएं बोलते हैं अगर हम तो मतलब कि हम मिनरल की बात कर रहे हैं। तो निर्माणात्मक भोजन में आपका प्रोटीन एंड मिनरल्स है। और अगर हम रक्षात्मक भोजन की बात करते हैं तो रक्षात्मक भोजन में आपका विटामिन्स आएंगे। निर्माणात्मक भोजन जो है प्रोटीन और मिनरल्स को इसलिए कहा जाता है क्योंकि ये हमारे शरीर में जितने भी टूट फूट हो, होने वाली कोशिकाएं होता है उनका निर्माण करने का कार्य करते हैं। और रक्षात्मक भोजन की आप जब बात कर रहे हैं तो रक्षात्मक भोजन में आपका क्या आता है, विटामिन आता है। विटामिन जो होता है वो क्या करता है, ये हमारी शरीर की जो है रक्षा करता है, किन से, रोगों से रक्षा करता है। उन यानी कि हमें शरीर से ये पोषक तत्व हमारे शरीर को रोगों से बचाने का कार्य करता है, इसलिए हम इसे रक्षात्मक जो है भोजन कहते हैं। नेक्स्ट अगर हम बात करते हैं ऊर्जा प्रदान करने वाला भोजन में, तो ऊर्जा प्रदान करने वाले भोजन में आपका जो है आ जाएगा कार्बोहाइड्रेट।
ये आप हम कार्बोहाइड्रेट जो है तो मेनली जो है आ, आ, जो एनर्जी हमें प्राप्त होती है ऊर्जा प्राप्त है वो कार्बोहाइड्रेट एंड फैट से होती है। इन दोनों ही तत्वों से हमें जो होता है क्या होता है एनर्जी प्राप्त मिलती है। तो ये जो आपका होता है, अगर आप पूछा जाता है कि पोषक तत्व तो आपको पता ही चल गए हैं, प्रोटीन्स है आपका, कार्बोहाइड्रेट है, फैट है, मिनरल है, विटामिन है और वाटर्स है। अब इनमें भी भोजन से जो भोजन को प्राप्त होने वाले जो तत्व है भोजन से हमें, उनको भी हम जो है इनके कार्यों के अगर अकॉर्डिंग डिवाइड करते हैं तो इनको तीन भागों में डिवाइड करते हैं हम। एक तो आपका निर्माणात्मक भोजन होता है जिसमें हमारा प्रोटीन और मिनरल आता है। फिर हम अगर बात करते हैं दूसरे ग्रुप की तो हमारे उसमें आता है रक्षात्मक भोजन जिसमें हमारा विटामिन आता है। फिर हम ऊर्जा प्रदान करने वाले भोजन की बात कर रहे हैं तो उसमें हमारा कार्बोहाइड्रेट और जो है फैट आ जाता है। ये हो गए आपके भोजन और भोजन के पोषक तत्व जो हैं आपके। अब हम बात करते हैं पोषण की, यानी कि न्यूट्रिशन की। अगर हम बात करते हैं दोस्तों न्यूट्रिशंस की, तो न्यूट्रिशंस क्या होता है? न्यूट्रिशन मतलब पोषण, पोषण, पोषण जो होता है, पोषण का मतलब हो गया वो विभिन्न प्रक्रियाएँ जो हमारे शरीर में हो रही हैं और भोजन अगर हम कर रहे हैं तो उन भोजन से वो सारी प्रक्रियाओं की आवश्यकताएँ जो होती हैं, शरीर की क्रियाएँ जो होती हैं वो क्या हो रही है, संपन्न हो रही है, यानी कि उनकी वृद्धि उचित तरीके से हो रहा है और जो भी घटक की आवश्यकता हमें है वो सारी चीज़ें हमें क्या है इन पोषक तत्वों से मिल, मिल रहा है। तो इस तरह से हम कह सकते हैं कि ये पोषक तत्व हमारे शरीर का क्या कर रहे हैं, पोषण कर रहे हैं। तो अब हम बात करते हैं आपकी जो है न्यूट्री न्यूट्रिशन की अगर हम डिफिनेशन की बात करते हैं तो टर्मन डी एफ टर्न जो है टर्नल डी एफ टर्नल डी एफ के अकॉर्डिंग जो है nutrition is the combination of the process by which is the living organism receives and the utilize the utilize the हम बात कर रहे हैं इसमें मटेरियल्स। मैं इसको एक बार आप लिख भी देती हूँ आप लोग के लिए। Nutrition is the combination of process by which the living organ organism receives and utilize the material necessary for the maintenance, its functions and for the growth. Functions and for the growth. And renewal renewal of its components. ये जो डिफिनेशन है आपकी टर्नल एफ डी एफ के अकॉर्डिंग है। उन्होंने पोषण जो है उन विभिन्न प्रक्रियाओं का संयोजन बताया है जिसके द्वारा कोई भी जीवित प्राणी भोजन भोज्य पदार्थों को प्राप्त करके पोषक तत्वों का उपयोग शरीर के कार्यों को संपन्न करने के लिए, वृद्धि के लिए तथा उसके घटकों को पुनर्निर्माण के लिए करता है। ये किसके अकॉर्डिंग है? आपका टर्नल और डी एफ के अकॉर्डिंग। अब हम अगर पोषण को जो है यहाँ पर जो है पोषण की ये तो आपकी डिफिनेशन है कि ये पोषण होता क्या है। इस तरीके से अगर हम पोषण की बात, पोषण को समझते हैं तो पोषण जो होता है भोजन से हमें जो है प्राप्त होने वाला जो है आपका क्रिया होती है जो हमारी इन सारी क्रियाओं को संपन्न करती है। पोषण को हम मेनली जो है अगर डिवाइड करते हैं तो तीन भागों में इसको भी डिवाइड कर सकते हैं। एक होता है आपका उत्तम पोषण, जिसे हम उत्तम पोषण जिसे हम क्या कहते हैं, गुड न्यूट्रिशन बोलते हैं। गुड न्यूट्रिशन की अगर हम बात करते हैं तो ये उत्तम पोषण या फिर पर्याप्त या फिर हम उचित पोषण इसको कह सकते हैं। मतलब इन सब का जो मीनिंग है वो एक ही है आपकी। इस तरह का भोजन जो होता है वो क्या होता है, हमारे शरीर की जितनी भी आवश्यकताएँ होती हैं, कार्य क्षमताओं के लिए हमें जो है जो है ये गुड न्यूट्रिशन हमें जो है हेल्थी रखने का कार्य करता है। हमारे कार्य कार्य क्षमताओं को संपन्न करने के लिए हमारा हमें पूर्णतः अगर बात करें तो हमें शारीरिक और मानसिक रूप से क्या करता है, संतुलित रखने का कार्य करता है, जो गुड न्यूट्रिशन होता है। इसी में आपका दूसरा अगर हम न्यूट्रिशन की बात करते हैं, ये तो पहला टाइप हो गया, दूसरा आपका होता है अंडर न्यूट्रिशन।
अंडर न्यूट्रिशन का मतलब होगा ये एक तरह का कुपोषण है, जिसमें क्या होता है पोषक तत्वों की जो आवश्यकता होती है वो जिस जिसकी जिस दृष्टि से हमें उसकी आवश्यकता हमारी बॉडी को होती है उसके अनुरूप ना होकर होती है, यानी कि अंडर मतलब हम कम मात्रा में पोषक तत्वों को लेते हैं। मान लीजिए अगर हमें पर डे कोई बच्चा है या क्या कहते हैं प्रेग्नेंट लेडी है, तो उसको जितनी नीड है आपके पोषक तत्वों के अपने भोजन में लेने की, वो अपने उस पोषक तत्व की नीड के अकॉर्डिंग कम ले रही है, तो ये क्या हो जाएगा आपका अंडर न्यूट्रिशन में आ जाते हैं। इस तरीके से आपका थर्ड जो है इसमें आता है आपका ओवर न्यूट्रिशन। ओवर न्यूट्रिशन का मतलब जैसा कि नाम से ही पता चल रहा है क्या, अत्यधिक पोषण जो होता है, इसमें क्या होता है ओवर जो है इसको भी हम जो है एक तरह से कुपोषण ही मानते हैं, जिसमें क्या होता है अत्यधिक मात्रा में जो होते हैं पोषक भोजन को ग्रहण कर लिया जाता है, और ये भी जो होता है हमारे शरीर के लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल ना होकर क्या होता है हानिकारक हो। इससे क्या होते हैं जब कोई चीज़ हम अत्यधिक मात्रा में लेते हैं तब भी हमारे शरीर जो होता है रोगग्रसित हो जाता है, और इससे हमें इसके अलावा जो होता है ओवर न्यूट्रिशन से मोटापा जैसी समस्या भी देखी जाती है। अब इसी में दोस्तों आपका जो है अब ये जो है गुड न्यूट्रिशन यानी उत्तम पोषण की हम बात कर रहे थे, अंडर न्यूट्रिशन की हम बात किए, ओवर न्यूट्रिशन की बात किए, इसी में आपका आता है जो है मेल न्यूट्रिशन यानी कुपोषण जो है। अब कुपोषण को भी लोग जो है मेनली क्या होता है कुपोषण जो होता है कुपोषण को तीन भागों में डिवाइड किया गया। इसको भी अगर हम कुपोषण की बात कर रहे हैं मेल न्यूट्रिशंस की, तो इसको भी जो है मेनली तीन भागों में डिवाइड किया गया है। पहला है आपका अंडर न्यूट्रिशंस, जिसमें अल्प मात्रा की हम बात कर रहे थे। सेकंड हमारा है ओवर न्यूट्रिशन, जिसमें हमने बात की है कि अगर ओवर न्यूट्रिशन हम करते हैं तो उसमें क्या होता है मोटापा जैसी समस्या देखने को मिलती है। थर्ड है इसको हम डिवाइड करते हैं इनबैलेंस्ड न्यूट्रिशंस में, यानी असंतुलित भोजन में। ये आपका मेल न्यूट्रिशन का मेल न्यूट्रिशन का जो अर्थ होता है दोस्तों होता है गलत अथवा जो दोषपूर्ण तरीके से पोषण मतलब लेना, यानी भोज्य पदार्थों को लेना, जिसमें क्या होता है या यह ऐसी स्थिति उत्पन्न कर देती है जिसमें हमें दैनिक जो आवश्यकता होती है कि मात्रा लेने की किसी भी भोजन के पोषक तत्वों की, तो उसके अकॉर्डिंग ना लेकर जो होता है उसे अपर्याप्त मात्रा में लिया जाता है। तो इस तरीके के वो भोजन को हम क्या कहते हैं मेल न्यूट्रिशन के अंदर काउंट करते हैं, जिसको हम तीन वर्गों में डिवाइड करते हैं। इसको भी आपका अंडर न्यूट्रिशन, ओवर न्यूट्रिशन और इम्बैलेंस न्यूट्रिशन के अकॉर्डिंग डिवाइड करते हैं। अब हम जो है यहाँ आज हमने क्या जाना, हमने जाना फूड क्या होता है, फूड में मिलने वाले पोषक तत्वों के बारे में जाना क्या होते हैं। इसके अलावा हमारा हमने जो है न्यूट्रिशन के बारे में जाना, न्यूट्रिशन में डिवाइड होने वाले उनके अंडर न्यूट्रिशन क्या है, गुड न्यूट्रिशन क्या है, ओवर न्यूट्रिशन क्या है, उसके बारे में। साथ ही हमने क्या कहते हैं मेल न्यूट्रिशन के बारे में भी जाना। अब दोस्तों हम अगली वीडियो में अपने जो डिस्कस करेंगे उसमें हम जो पोषक तत्व हैं, आपका कार्बोहाइड्रेट है, फैट है, प्रोटीन्स है, विटामिन है, मिनरल्स है, इन सारी चीज़ों को वन बाय वन अपनी वीडियो में डिस्कस करेंगे, जो कि आपके एग्ज़ाम में अधिकतर इसी पोर्शन से क्वेश्चंस उठते हैं। तो दोस्तों आप लोगों ने वीडियो पूरा देखा है, अगर आप वीडियो आपको पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आप सभी को टाइम टू टाइम मिलते रहे। Thank you.